नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अलौकिक दुनिया में। हिंदुस्तान के धरातल पर युगों से परम शक्ति ईश्वर के दर्शन की लालसा चली आ रही है। यहाँ समृद्ध परंपराएं इस बात की गवाह हैं कि यहाँ मानवता व धर्म की रक्षा हेतु ईश्वरीय शक्ति का किसी न किसी रूप में अवतार होता रहता है, क्योंकि धरती में सुख समृद्धि बिना देवी व देवता के नहीं हो सकती। माँ दुर्गा नव रूपों में प्रकट हुई हैं, जिसमें माँ तृतीय मूर्ति को चंद्रघंटा के नाम से जाना जाता है। यह दैत्यों का संहार भयानक घंटे की नाद से करती हैं। यह माता दस भुजाधारी हैं। इनके दाहिने हाथ में बाण, धनुष, माला आदि शोभित हैं, जिनके बाएं हाथ में त्रिशूल, गदा, तलवार, कमंडल तथा युद्ध की मुद्रा में शोभित हो रही हैं। माता शेर पर सवार होकर जगत के कल्याण हेतु दुष्ट दैत्यों को मारती हैं। माँ का यह रूप शत्रुओं को मारने हेतु सदैव तत्पर रहता है। एक बार शक्ति रूपा देवी चंद्रघंटा ने जैसे ही राक्षस समूह का संहार करने के लिए धनुष को आकाश की ओर किया, वैसे ही देवी माँ के वाहन शेर ने दहाड़ना शुरू कर दिया और माता ने पुनः घंटे के शब्द से उस ध्वनि को और बढ़ा दिया। धनुष की टंकार, शेर की दहाड़, घंटा का गर्जना असुरों के नष्ट करने का साहस बढ़ाता गया। समस्त दानव दल छिन्न भिन्न होकर मरता गया। Navratri के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा का महत्व है। इस देवी की पूजा से मनुष्य को अलौकिक वस्तुओं के दर्शन होते हैं, दिव्य सुगंधियों का अनुभव होता है, कई तरह की ध्वनि सुनाई देने लगती है। Mata Rani के मस्तिष्क पर अर्ध चंद्रमा विराजमान है। इनके हाथ में गर्जना करने वाला घंटा है, इसलिए इन्हें चंद्रघंटा कहते हैं। इनके शरीर का वर्ण स्वर्ण की तरह चमकीला है। इनके घंटे की ध्वनि से दानव, दैत्य, असुर सब भयभीत रहते हैं वह माँ के भक्त प्रसन्न रहते हैं। ऐसा मानते हैं माँ पार्वती ने भगवान शिव को पाने के लिए घोर तपस्या की तो शिव भगवान मान गए। वह विवाह में अघोरियों सहित बारात में पहुंच गए। माँ पार्वती को लाने शिव भगवान के इस रूप को देखकर उनके माता पिता व अतिथिगण भयभीत हो गए। पार्वती जी की माँ मैना देवी मूर्छित हो गईं। इन सबको देखकर देवी पार्वती ने माँ चंद्रघंटा का रूप धारण कर लिया। भगवान शिव के पास पहुंच गईं। उन्होंने भगवान शिव से सुंदर आकर्षित राजकुमार का रूप लेने को कहा। माँ पार्वती ने फिर जाकर अपने परिवार को संभाला और सभी अप्रिय यादों को मिटा दिया और उनका विवाह हो गया। माँ को तभी से चंद्रघंटा के रूप में पूजा जाता है। माँ का स्वभाव चंद्रमा की तरह बहुत ही शीतल है।
भक्त माँ को पूजा में विशेष रूप से लाल रंग के फूल चढ़ाएं, साथ में फलों में लाल रंग का ही सेब चढ़ाएं। जब आप Mata Rani का मंत्र पढ़ें तो उसके तुरंत बाद घंटी जरूर बजाएं, क्योंकि maa chandraghanta की पूजा में घंटे का बहुत महत्व है, क्योंकि घंटे की ध्वनि से ही maa chandraghanta अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। माँ को दूध से बनी चीजों का भोग लगाएं। मखाने की खीर का भोग माँ को बहुत अच्छा माना जाता है। खुश होकर माँ दुखों का नाश करती है। इस दिन पूजा में भूरे रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। जय माता दी, जय man chandraghanta. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Happy Navratri.